Hello everyone, welcome to the channel of KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, आज इस वीडियो में हम Class-8 History का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, which is how, when and where, कब, कहाँ और कैसे। And the first topic is how important are dates. Dates, तारीखें कितनी ज़रूरी है history में। So there was a time when historians were fascinated with dates. एक टाइम था जब हमारे हिस्टोरियंस बहुत फैसिनेटेड थे डेट्स को लेकर। डेट्स उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी, वो तारीखों में ही खोए रहते थे। देर वर हीटेड डिबेट्स, और कई बार उनमें डिबेट, बहस भी हो जाती थी इस बात को लेकर कि किस डेट को किस रूलर को क्राउन किया गया, राजगद्दी पे बैठाया गया, कौन सी बैटल, लड़ाई कब लड़ी गई। अगर हम कॉमन सेंस में बात करें तो history का मतलब उनके लिए था डेट्स। और कई बार आपने लोगों को कहते हुए भी सुना होगा कि history बहुत ही बोरिंग है because इसमें बहुत सारी डेट्स को मेमोराइज करना पड़ता है, याद करना पड़ता है। बट क्या ये कॉन्सेप्ट सही है? पिछले दो सालों से आप भी history पढ़ रहे हैं, क्या history हमेशा डेट्स के बारे में ही रही है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। History is certainly about changes that occur over time. History में डेफिनेटली कुछ चेंजेस, कुछ बदलाव आपको बताए जाते हैं जो over the period of time हुए हैं। It is about finding out how things were in the past and how things have changed. इसमें बताया जाता है कि चीज़ें पहले कैसी थी और कैसे वो अब है, क्या चेंजेस उनमें हैं। मान लीजिए किसी कंट्री के साथ हमारे इंटरनेशनल रिलेशन कैसे हैं, अगर हम इसको स्टडी करें तो हम देखेंगे कि पास्ट में वो कैसे थे, उस टाइम के जो रूलर्स थे उन्होंने क्या कुछ मिस्टेक्स की हैं जिनको अभी हम अवॉइड कर सकते हैं, जो अब हम कर रहे हैं वो हमारी फ्यूचर जनरेशन के लिए history होगी। Okay, so as soon as we compare the past with the present, we refer to time, we talk of before and after. So history को हम दो तरीके से रीड करते हैं। history में कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम 1757 की बात करें, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ईयर है क्योंकि इस टाइम पर बैटल ऑफ प्लासी हुआ था जिसने कि इंडिया की पूरी history ही चेंज कर दी। तो जब हम इस इवेंट के बारे में बात करेंगे, इससे पहले, इसके बिफोर एंड आफ्टर हम लोग देखते हैं history में कि पहले चीज़ें कैसी थी और बाद में चीज़ें कैसी रही है। अब क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट इवेंट है तो इसकी डेट आपको याद करनी होगी क्योंकि इसके रिजल्ट ने history को चेंज कर दिया। अगर रिजल्ट कुछ और होता, मान लीजिए उसमें ब्रिटिशर्स ना जीते होते, सिराजुद्दौला जीता होता, तो फिर history कुछ और होती। तो ऐसे जो कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं उनकी डेट्स हमें गिवन होती है history में। बट ये भी ऐसा नहीं है कि बैटल ऑफ प्लासी सिर्फ 1757 का ही इवेंट है। जो सर्कमस्टांसेस रहे हैं, जो बिल्डअप हुए over the period of time, इसके कई सालों पहले से ईस्ट इंडिया कंपनी किस तरीके से इंडिया में आई और फिर क्या कुछ रीजंस रहे कि बैटल ऑफ प्लासी हुआ और इसके बाद भी क्या ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज रही, उनका जो साम्राज्य था उसके एक्सपेंशन की। तो ये सब हम history में पढ़ते हैं। Living in the world where we do not always ask historical questions about what we see around us. हम इस दुनिया में रह रहे हैं कि हम में से कई लोग जो अपने चारों तरफ चीज़ें देखते हैं उसके बारे में हिस्टोरिकल क्वेश्चंस पूछते ही नहीं हैं। हम चीज़ों को फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं और सोचते हैं कि शायद ये पहले से ऐसी ही रही होगी। लेकिन हम में से कई लोग जो कि थोड़े से क्यूरियस है, कई बार उनकी लाइफ में मोमेंट ऑफ वंडर होता है, बड़े अचंभे में वो आ जाते हैं और कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं जो कि एक्चुअली में हिस्टोरिकल होते हैं नेचर में।
फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपने किसी को देखा कि कोई रो, रोड साइड टी स्टॉल पर चाय पी रहा है, तो आपके मन में ये क्वेश्चन आ सकता है, आप ऐसा सोच सकते हैं कि when did people began to drink tea और कॉफ़ी, कि लोगों ने टी या कॉफ़ी कब पीना शुरू किया। अब ये कोई पर्टिकुलर एक डेट ऐसी नहीं होगी जो कि history में आपको दे दी जाएगी कि भाई इस डेट को ऐसा हुआ था। ये एक पीरियड ऑफ टाइम में चेंजेस हुए होंगे लोगों के टेस्ट में, उसके बाद लोगों ने चाय पीनी शुरू की, कॉफ़ी पीनी शुरू की और फिर वो धीरे धीरे पॉपुलराइज हुई। Looking out of the window of a train you may ask yourself, आप मान लीजिए ट्रेन में जा रहे हैं, विंडो से बाहर देखते हैं, तो आप ऐसा सोच सकते हैं When वर रेलवेज बिल्ड, कि रेलवेज बनी कब, and how did people travel long distances before the age of railways, railways से पहले लोग लॉन्ग डिस्टेंसेस कैसे ट्रैवल करते थे। Reading the newspaper in the morning, सुबह सुबह आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो आप इस बारे में क्यूरियस हो सकते हैं कि how people got to hear about things before newspaper began to be printed. Newspaper के आने से पहले लोगों को इन्फॉर्मेशन कैसे मिलती थी कि दुनिया में क्या हो रहा है। ओके, सो ये सभी आंसर्स history देती है, हमेशा वो डेट आपको बताए, इवेंट्स आपको बताए, ऐसा नहीं है, ये मिसकंसेप्शन है history के बारे में। ओके, अभी ये एक पिक्चर आपको दी है, ये किस बारे में है? Brahmins offering the Shastras to Britannia, front piece of the first map produced by James Rennell, 1752. Britannia British Empire को का एक सिंबल था उसको रिप्रेजेंट करने के लिए। तो इस पिक्चर में दिखाया गया कि एक ब्राह्मण है जो कि उन्हें एक मैप के फ्रंट पीस पर जो ऊपर का कवर था उसके ऊपर उन्हें ब्रिटानिया को शा-, अपने शास्त्रों को देते हुए दिखाया गया है। Rennell was asked by Robert Clive to produce maps of Hindustan. तो रॉबर्ट को कहा, रॉबर्ट क्लाइव ने रेनल को बोला था कि तुम्हें मैप बनाना है हिंदुस्तान का। An enthusiastic supporter of British conquest of India. तो, अ, रेनल जो थे वो बड़े ही एंथुजियास्टिक थे, खुश थे इस बात से कि ब्रिटिश का कॉन्क्वेस्ट हुआ है, उन्होंने कॉन्कर किया है इंडिया को। So Rennell saw preparation of maps and essential to the process of domination. उन्हें लगा कि मैप बनाना बहुत ज़रूरी है अगर इंडिया को डोमिनेट करना है। The picture here tries to suggest that Indians willingly gave over their ancient text to Britannia. तो यहाँ पर ये पिक्चर उन्होंने इसलिए बनाई, अपने मैप के फ्रंट पे इसको लगाया कि इंडियंस जो है वो विलिंगली अपनी इच्छा से ही अपने जो टेक्स्ट्स हैं, जो इनके शास्त्र हैं, वो ब्रिटानिया यानी कि जो ब्रिटिशर्स हैं उन्हें दे रहे हैं। और ये एक तरीके से सिंबल है ब्रिटिश पावर का, as if asking her to become the protector of Indian culture. और वो कह रहे हैं कि ये हमारा कल्चर है, इसको अब आप प्रोटेक्ट करेंगे। खैर यहाँ पर एक और पिक्चर आपको दिखाई गई है, लिप्टन टी, ये अभी भी सुना होगा नाम आपने। Advertisement help create taste, old advertisements. अच्छा ये देखिए, इतना एक, अ, पुराना एडवर्टीजमेंट है टी को पॉपुलराइज करने के लिए।
Old advertisements help us understand how makers markets for new product were created and new taste were popularise, कि कैसे नई मार्केट क्रिएट की जाती थी, नया टेस्ट को पॉपुलराइज किया जाता था। This 1922 advertisement for Lipton tea suggest that royalty all over the world is associated with this tea. अच्छा, दिखाया क्या हुआ है इसमें, यहाँ पर एक पर्सन है, घोड़े पर बैठे हुए हैं, तो चाय अगर आप पियेंगे लिप्टन टी तो आप भी रॉयल लगेंगे, मतलब ये रॉयल्टी को सिंबल, सिंबलाइज किया गया है चाय के साथ, एसोसिएट किया गया है। In the background you see the outer wall of Indian palace. Background में आपको इंडियन पैलेस की एक बाहर की वॉल दिखाई दे रही है, और वाइल इन द फोरग्राउंड आगे seated on horse man is the third son of Queen Victoria of Britain. अच्छा, ये क्वीन विक्टोरिया के थर्ड सन है, नाम है Prince Arthur, who was given the title Duke of Connaught. चलिए खैर, सो हम बात कर रहे थे क्वेश्चंस की जो कई बार हमारे माइंड में आते हैं। All such historical questions refer us back to notion of time, और ये सभी क्वेश्चन हमें टाइम में के बैक में ले जाते हैं। But time does not have to be always precisely dated in terms of particular years और मंथ। तो आप हमेशा, लेकिन अगर किसी क्वेश्चन का आंसर चाहिए आपको, आपको वापस जाना है टाइम में कि कब रेलवे शुरू हुई, रेलवे से पहले लोग क्या करते थे, टी कब पीना शुरू किया, तो ऐसा नहीं है कि इन सभी इवेंट्स को आप कोई पर्टिकुलर डेट या पर्टिकुलर ईयर दे सकते हैं कि भाई सेवनटीन फिफ्टी नाइन में मान लीजिए टी पीना शुरू कर दिया सभी ने, तो ऐसा नहीं है। Sometimes it is actually incorrect to fix precise date to processes that happen over a period of time. कई बार history में ये गलत है सभी चीज़ों को एक डेट देना, क्योंकि कुछ events over the period of time होते हैं। People in India did not began drinking tea one fine day. एक ही दिन ऐसा नहीं हुआ कि इंडिया में सभी लोगों ने चाय पीनी शुरू कर दी। They developed the taste for for it over time, over the period of time, बहुत लंबे टाइम के बाद उन्होंने इसके लिए टेस्ट डेवलप किया है। There can be no one clear date for a process such as this. तो ऐसे प्रोसेस के लिए कोई ये फिक्स डेट नहीं हो सकती। इसी तरीके से हम डेट फिक्स नहीं कर सकते, एक सिंगल डेट फिक्स नहीं कर सकते जिस दिन ब्रिटिश रूल वाज स्टैब्लिश, कि इस दिन ब्रिटिश रूल इंडिया में स्टैब्लिश हुआ था, या फिर नेशनल मूवमेंट इसी दिन स्टार्ट हुआ था, लोग जो है वो एजिटेट हो गए ब्रिटिशर के रूल से और उन सभी में एक साथ नेशनलिज्म की फीलिंग जगी और जो मोमेंट्स हैं उन्होंने शुरू कर दिए। तो ऐसा नहीं है, या फिर कोई चेंजेस क्या हुए हैं इकोनॉमी एंड सोसाइटी में, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हम history में पढ़ते हैं जिनके लिए कोई डेट फिक्स नहीं है। All these things happen over a stretch of time, we can only refer to span of time. Span of time आप बता सकते हैं कि 10 सालों में ऐसा हुआ, 5 सालों में ऐसा हुआ, डिकेड लग गई, सेंचुरीज लग गई, an approximate period over which particular changes become visible, कि इतने उसमें चेंजेस हमें दिखने लगे थे। Why then do we continue to associate history with a string of dates? फिर आप कहेंगे अगर ऐसा है तो history में डेट्स दी क्यों होती है? This association has a reason. तो इसका भी एक कारण है। There was a time when history was an account of battles and big events. एक टाइम ऐसा था जब history में हमेशा बड़ी-बड़ी बैटल्स और जो बिग इवेंट्स नहीं है, history हमेशा उनके बारे में ही थी। आजकल आप देखेंगे जो आपकी बुक्स हैं history की, उनमें ऐसा नहीं है। It was about rulers and their policies, क्या कौन रूलर्स रहे हैं, क्या उनकी पॉलिसीज रही थी। Historians wrote about the years a king was crowned, किसी किंग को कब क्राउन किया गया, कब उसकी शादी हुई, the year he has a child, the year he fought a particular war, कब उसने लड़ा, the year he died, next ruler कब सक्सीड हुआ to the throne. For events such as these specific dates can be determined. ऐसे इवेंट्स के लिए स्पेसिफिक डेट्स हो सकती है। And in history such as these debates about dates continues to be important. और history में इन डेट्स के लिए हमेशा डिबेट चलती रहती है कि नहीं इस डेट में हुआ, कोई कहता है नहीं तब हुआ था ये। As you have seen in the history text book of the past two years, पिछले दो सालों की history की बुक्स में आपने देखा होगा, historians now write about a host of other issues. तो हिस्टोरियंस अभी दूसरे इशूज़ के बारे में भी लिखते हैं and other questions. They look at how people earn their livelihood. पहले जो history लिखी जाती थी उसमें कॉमन पीपल जो है, आम लोगों की लाइफ के बारे में कुछ होता ही नहीं था, सब कुछ राजाओं के बारे में था। तो अब ऐसा नहीं है। उनका क्या लाइवलीहुड था, what they produce and ate, वो क्या प्रोडक्शन किस चीज़ का करते थे, क्या खाते थे, किस तरीके से सिटीज़ डेवलप हुई, मार्केट कैसे आई, and how kingdom were formed, kingdoms कैसे बने, न्यू आइडियाज़ कैसे स्प्रेड हुए, कैसे कल्चर और सोसाइटी चेंज हुई, ये भी हमने पढ़ा है सिक्स क्लास की बुक में, एंशिएंट history में स्पेशली, क्योंकि उस टाइम डेट्स ज़्यादा नहीं पता हमें, उस टाइम के जो रिटर्न मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं वो ज़्यादा नहीं है। सो हिस्टोरियंस अभी इवेंट्स बताते हैं, रीज़न बताते हैं किसी इवेंट को होने का, सिर्फ डेट्स ही नहीं बताते। Which dates, कौन सी तारीखें फिर इंपॉर्टेंट है। By what criteria do we choose to set a date as important. तो फिर हम किस डेट को इंपॉर्टेंट माने, कौन सी डेट history में होनी चाहिए। The dates we select, the dates around which we compose our history of the past, जो डेट हम चूज करते हैं जिसके चारों तरफ हम अपनी स्टोरी बनाते हैं history की, are not important on their own. वे अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, अपने आप में वो डेट इंपॉर्टेंट नहीं है, वो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है because we focus on a particular set of event as important, क्योंकि हम उस इवेंट को इंपॉर्टेंट मान रहे हैं। अब दूसरा हिस्टोरियन जो लिख रहा है हो सकता है उसका डिफरेंट पर्सपेक्टिव हो, तो वो डिफरेंट डेट को इंपॉर्टेंट मानेगा। If we focus of study changes, जो हमारा फोकस ऑफ स्टडी है अगर वो बदल जाए तो फिर हमारे लिए वो डेट भी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी, अब दूसरी डेट सिग्निफिकेंट हमें लगने लगेगी। एक एग्जाम्पल आपको दिया है नीचे। Consider an example. In the histo- in the histories written by British historians in India, British historians ने जो history लिखी है इंडिया की, the rule of each governor general was important. तो उसमें जो गवर्नर जनरल्स थे ब्रिटिश जिनको अपॉइंट करता था इंडिया में, उनका टाइम पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। लेकिन अगर कोई इंडियन हिस्टोरियन लिखता है तो उसके लिए यहाँ के जो लोग हैं किस तरीके से उनकी लाइफ में चेंजेस आए, ब्रिटिशर्स के आने के बाद कैसे नेशनलिज्म की जो फीलिंग है वो डेवलप हुई, कैसे मोमेंट्स हुए, तो उनके लिए वो डेट्स इंपॉर्टेंट होंगी। कब जो कांग्रेस है, नेशनल कांग्रेस स्टैब्लिश हुई, सो वो जो, अ, ब्रिटिश हिस्टोरियंस है वो क्या लिखते हैं, their histories began with the rule of first governor general. उनकी history जो है वो पहले गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स से स्टार्ट होती है और एंड होती है last viceroy Mount Lord Mountbatten पर। And then in separate chapters we read about the deeds of others, और बाकियों ने जो काम किए फिर हम वो पढ़ते हैं। अगर, अ, हम ब्रिटिशर्स की history पढ़े जैसे कि Hasting, uh, then Wellesley, Bentinck, Dalhousie, Canning, Lawrence, Lytton, Ripon, Curzon, Hardinge, Irwin, okay. It was a seemingly never ending succession of governor generals and viceroys. तो कभी ना खत्म होने वाला किस्सा ही है जो ब्रिटिश ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने जो history लिखी है उसमें इन गवर्नर जनरल्स एंड वायसराइज का। All the dates in these histories history books were linked to these personalities. जितनी भी history की बुक्स हैं उनकी, उन सभी की डेट्स इन पर्सनालिटीज से ही रिलेटेड है। क्या उनकी एक्टिविटीज़ थी, कौन सी पॉलिसी वो किस ईयर में लेकर आए, क्या उनकी अचीवमेंट्स रही है। It was as if there was nothing outside their lives that was important for us to know. तो ऐसा लगता है उनकी history अगर हम पढ़ें कि सिर्फ वॉइसराइज ने की ही लाइफ इंपॉर्टेंट थी, उसके अलावा देश में कुछ और हो ही नहीं रहा था, कोई और डेट इंपॉर्टेंट है ही नहीं। The chronology of their lives marked the different chapters of the history of British India. और फिर इनकी जो लाइफ की क्रोनोलॉजी रही है उसी को ही वो अलग अलग चैप्टर्स बना देते हैं अपनी history की बुक में। यहाँ पर पिक्चर आपको दी है, Warren Hastings become the first governor general of India in 1773। While history books narrated the deeds of Governor General, biographies glorified them as persons and paintings projected them, them as powerful figures. तो जो उनकी history है उसमें सिर्फ इन्होंने क्या काम किए गवर्नर जनरल्स ने, इनकी बायोग्राफी को ग्लोरीफाई किया जाता है, बढ़ा चढ़ा के बताया जाता है, पेंटिंग्स दिखाई जाते हैं जिसमें उनको पावरफुल फिगर्स बताया जाता है। तो पावरफुल फिगर तो थे ही ऑब्वियसली, क्योंकि सभी सारी पावर्स जो ब्रिटिश, अ, ग-, ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उन्होंने इन्हीं को ही दी हुई थी, उनके बिहाफ पे सभी डिसीजंस यही लेते थे। But can we not write about the history of this period in different way? क्या हम इस टाइम पीरियड की history को अलग तरीके से नहीं लिख सकते? How do we focus on activities of different group and classes in Indian society within the format of this history of governor generals? ये जो गवर्नर जनरल की history का फॉर्मेट है इसमें इंडिया के डिफरेंट लोगों के ग्रुप के क्लासेस की क्या history रही है उस पर हम कैसे फोकस करें। When we write history or a story, we divide it into chapters. Why do we do this? जब हम history लिखते हैं, कोई चैप्टर लिखते हैं, आप अपनी बुक को ही देख लीजिए, उसमें डिफरेंट चैप्टर्स में उसको डिवाइड किया जाता है। ऐसा क्यों है? It is to give each chapter some coherence, क्योंकि हर चैप्टर में जो चीज़ें हैं वो आपस में को रिलेटेड होती है। It is to tell a story in a way that makes some sense, story की कोई सेंस बने और आगे जो चैप्टर्स हैं उसमें वो फॉलो की जा सके। In the process we focus only on those events that help us to give shape to a story. तो उसमें वो सारे इवेंट्स होते हैं जिससे कि उस स्टोरी को एक शेप मिल सके। We are telling in the histories that revolve around the life of British governor generals. एक history जो उन्होंने लिखी जिसमें ब्रिटिश गवर्नर जनरल की लाइफ के बारे में बताया हुआ है, the activities of Indian simply do not fit. हमारी जो एक्टिविटीज़ है वो उनकी history में फिट ही नहीं होती।
They have no space, उनके लिए कोई स्पेस ही नहीं है। What then do we do? तो फिर हम क्या करें अब? Clearly we need another format for our history, तो हमें दूसरी एक फॉर्मेट चाहिए होगा history का। This would mean that the old dates will no longer have the significance they earlier had. तो इसका क्या मतलब है, हम history अपने तरीके से लिखेंगे, उनके लिए जो डेट्स इंपॉर्टेंट थी वो अब हमारे लिए नहीं रहेगी। हमारी जो history है उसमें डिफरेंट डेट्स इंपॉर्टेंट होंगी। A new set of dates will become more important for us to know. How do we periodise? अब history को डिफरेंट पीरियड्स में डिवाइड किया जाता है। जैसे कि सिक्स क्लास में आपकी जो history थी वो एंशिएंट history थी, सेवन्थ में आपने पढ़ी, अ, मीडिएवल history, अभी आप मॉडर्न history पढ़ रहे हैं। तो कैसे उसको डिफरेंट पीरियड्स में डिवाइड किया जाता है? In 1817 James Mill, a Scottish economist and political philosopher, published a massive 3 volume work, a history of British India. James Mill ने history ऑफ ब्रिटिश इंडिया लिखी 1817 में। In this he divided Indian history into 3 periods. तीन पीरियड्स में उसने इंडियन history को डिवाइड किया, हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश। की पहले हिंदू किंग्स थे यहाँ पर, फिर मुस्लिम आए जो मुगल पीरियड के बाद थे, और फिर फाइनली ब्रिटिश का, ब्रिटिशर्स का रूल था। This periodization came to be widely accepted, और बहुत सारे लोगों ने इसको एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ ऐसा ही था। Can you think of any problem with this way of looking at Indian history? इस तरीके से इंडियन history को देखना क्या सही है? क्या जब हिंदूज थे तो मुस्लिम्स कोई नहीं था? जब मुस्लिम का जो पीरियड उन्होंने बताया क्या हिंदूज बिल्कुल ख़त्म हो गए थे? इंडिया की history को रिलीजन वाइज आप एक वाटर टाइट कंपार्टमेंट में डिवाइड कर ही नहीं सकते कि ये हिंदू का ही पीरियड था, ये मुस्लिम्स का पीरियड था, बाद में ब्रिटिशर्स का हो गया, तो ये बिल्कुल गलत था। Why do we try and divide history into different periods? तो फिर हमें, अ, ज़रूरत पड़ी कि हम जो हमारी history है उसको डिफरेंट पीरियड ऑफ टाइम में डिवाइड करें। और डिवीजन की ज़रूरत क्यों है, history को डिवाइड क्यों करना है हमें? We do so in an attempt to capture the characteristics of time, its central features as they appear to us. So ये सिर्फ एक अटेम्प्ट है उस टाइम के जो कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स रहे हैं उनको कैप्चर करने का। जैसे कि history में भी आपके डिफरेंट, uh, चैप्टर्स डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं, या फिर, uh, साइंस आप ले लीजिए, उसके 3 पार्ट्स हैं, uh, आपके केमिस्ट्री, फिजिक्स एंड बायोलॉजी। तो कुछ ना कुछ कॉमन चीज़ें हैं तीनों में, इसलिए चैप्टर्स को इस तरीके से डिवाइड किया गया है, उनको सेग्रीगेट किया गया है। तो इसीलिए history को भी डिवाइड करना ज़रूरी है, क्योंकि एंशिएंट पीरियड का जो टाइम था वहाँ के कुछ सेंट्रल फीचर्स थे जो कि कॉमन थे उस टाइम पीरियड में, फिर मिडिएवल में आए तो कुछ चीज़ें उसमें कॉमन थी। मॉडर्न की अगर हम बात करें तो उस टाइम पे जो चेंजेस हुए लोगों की लाइफ में, जो एक, अ, नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप हुई वो डिफरेंट था बिल्कुल मिडिएवल से। सो इसलिए डिवाइड किया गया है history को डिफरेंट पार्ट्स में। So the term through which we periodise, that is demarcate the difference between periods, become important. तो जिस तरीके से हम डिमार्केट करते हैं, बाउंड्री सेट करते हैं कि इससे पहले का पीरियड, अ, मीडिएवल में जाएगा, इसके बाद का पीरियड जो है वो मॉडर्न में जाएगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। They reflect our, our ideas about the past. वो रिफ्लेक्ट करते हैं कि हमारे कैसे, क्या आइडियाज़ है पास्ट के बारे में। They show how we can, how we see the significance of change from one period to the next. वो बताते हैं कि पहले, अ, कुछ सिग्निफिकेंट चेंजेस हुए उस, अ, एंशिएंट से मो-, अ, मिडिएवल में, एंड then मिडिएवल में जो चीज़ें थी वो काफ़ी चेंज हो गई मॉडर्न में। Okay, Mill thought that all Asian societies were at lower level of civilization than Europe. तो मिल ने जो, जेम्स मिल ने जो history लिखी, उनने, उनका ये मानना था कि जितनी भी एशियन सोसाइटीज़ थी वो उस टाइम पर उनकी सिविलाइजेशन यूरोप सिविलाइजेशन से कम थी। वो हमेशा ही, अ, ब्रिटेन को, यूरोप को सुपीरियर समझते थे। According to him, telling of history, before the British came to India, Hindu and Muslim despots ruled the country. तो उनका ये मानना था कि ब्रिटिशर्स के आने से पहले यहाँ पर हिंदू रूलर्स थे, मिस-, मुस्लिम रूलर्स थे, जो बड़े ही, अ, क्रूअल तरीके से रूल करते थे। Religious intolerance, caste taboos and superstitious practices dominated social life. लोग, अ, रिलीजियसली इंटॉलरेंट थे, एक दूसरे के रिलीजन को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, कास्ट टैबूज थे, कास्ट जातियों में बटे हुए थे, सुपरस्टिशियस थे, अंधविश्वासी थे और, अ, ब्रिटिशर्स ने आके सब कुछ ठीक कर दिया, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। ये चीज़ें एशिया से ज़्यादा यूरोप में थी उस टाइम पर। British rule Mill felt could civilize India. तो उनको लगता था कि ब्रिटिश का जो रूल है वही इंडिया को सिविलाइज बना सकता है। To do this it was necessary to introduce European manners, arts, institutions and law in India. तो ज़रूरी है कि यूरोपियन मैनर्स को, आर्ट्स को, इंस्टीट्यूशंस को, अ, लॉ जो है इंडिया में वो लागू किए जाए। Mill in fact suggested that the British should should conquer all the territories in India to ensure the enlightenment and happiness of Indian people. तो उनका कहना था कि जितनी भी इंडियन टेरिटरी है सभी को कॉन्कर करना चाहिए, जीत लेना चाहिए ब्रिटिशर्स को, ताकि यहाँ के लोगों को एनलाइटन कर सके, खुशियाँ वो दे सके। For India was not capable of progress without Britisher. Britishers की हेल्प के बिना तो इंडिया प्रोग्रेस कर ही नहीं सकता। In this idea of history British rule represented all the forces of progress and civilization. तो ब्रिटिश रूल को ऐसा प्रेजेंट किया जाता था, उस प्रतीक माना जाता था प्रोग्रेस और सिविलाइजेशन का। This period before British rule was one of darkness. और ब्रिटिश के रूल से पहले तो पीरियड ऑफ डार्कनेस था इंडिया में। Can such the conception be accepted today? क्या आज हम इसको एक्सेप्ट कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। In any case we can refer to any period of history as Hindu और मुस्लिम। क्या किसी भी पीरियड ऑफ टाइम को हम हिंदू टाइम या फिर मुस्लिम पीरियड ऑफ टाइम बोल सकते हैं? Did not a variety of faith exist simultaneously in these periods? इन सभी पीरियड में क्या सभी फेथ के लोग, सभी रिलीजन धर्म को मानने वाले लोग इंडिया में नहीं रहते थे? Why should we characterize an age only through the religion of the rulers of that time? तो जस्ट because उस टाइम के एक रूलर का एक रिलीजन रहा है, मुगल्स के आने से मान लीजिए मुगल जो थे वो मुस्लिम थे, तो क्या उस पीरियड को मुस्लिम पीरियड कहा जा सकता है? सिर्फ रूलर के रिलीजन से ही किसी टाइम पीरियड की history को आप डिनोट कर सकते हैं। To do so is to suggest that the lives and practices of others do not really matter. तो इसका तो ये मतलब हुआ कि बाकी जो लोग रह रहे हैं उनकी लाइफ वो कि, किस क्या उनके फेथ है, बिलीफ्स हैं, वो मैटर ही नहीं करते, सिर्फ रूलर मेन है। We should also remember that even rulers in ancient India did not all share the same faith. और आप ये भी देखेंगे कि एंशिएंट इंडिया में सभी रूलर्स सेम फेथ में बिलीव नहीं कर, करते थे। हिंदुइज्म भी था, मुस्लिम रूलर्स भी थे कुछ, और बुद्धिज्म बहुत फेमस हुआ था बीच में अशोका के टाइम पर।
सो, ऐसा नहीं है कि किसी एक ही फेथ के सभी रूलर्स थे तो उस टाइम को, अ, हिंदू टाइम या मुस्लिम टाइम बोला जा सके। Moving away from British classification, historians have usually divided India, Indian history into ancient, medieval and modern. तो उससे हटके जो इंडियन हिस्टोरियंस ने history लिखी उसको डिवाइड किया गया ancient, medieval and modern history में। This division too has its problem, लेकिन इस डिवीजन में भी प्रॉब्लम है। It is a periodization that is borrowed from the West where the modern period was associated with growth of all the force of modernity. ये जो मॉडर्न history का कॉन्सेप्ट है ये हमने वेस्ट से ही लिया है। यूरोपियन, यूरोपियंस ने जैसे अपनी history को डिवाइड किया तो उनके लिए मॉडर्न history का क्या मतलब था, एक ऐसा टाइम जब मॉडर्निटी आ गई थी, science, reason, democracy, liberty and equality हो गई थी। मीडिएवल वो टर्म था जब ये सब चीज़ें नहीं थी सोसाइटी में, where these features of modern society did not exist. Can we uncritically accept the characterization of modern period to describe the period of our, uh, of our study? As you will see in this book, under British rule people did not have equality, freedom और लिबर्टी. तो हमने मॉडर्न history तो इसको बोल दिया कि ब्रिटिशर्स के आने के बाद चलिए ये शुरू हो गई है, वैसे मुगल टाइम से ही स्टार्ट हो गई थी, लेकिन क्या ये एक्चुअली में मॉडर्न history है? क्या लोग मॉडर्न हो गए थे इस टाइम तक? क्या ब्रिटिशर्स के टाइम पर सब लोग इक्वल थे, उन्हें फ्रीडम, वो फ्री थे, लिबर्टी थी उन्हें? ऐसा नहीं है। Nor was the period one of economic growth and progress, ना ही ये कोई इकोनॉमिक ग्रोथ और प्रोग्रेस का पीरियड रहा है। ब्रिटिशर्स ने प्लंडर ही किया है। द ओनली थिंग जो उन्होंने अच्छी की वो ये था कि यूनिटी, यूनिफाई किया इंडिया को, लोगों में जो एकता की भावना है वो आ गई थी उनके आने के बाद। What historians therefore refer to this period as colonial? Uh, many historians, तो बहुत सारे हिस्टोरियंस इस पीरियड को मॉडर्न पीरियड नहीं मानते, वो इसको कॉलोनियल पीरियड मानते हैं। What is colonial? अभी कॉलोनियल क्या है? In this book you will read about the way the British came to conquer the country and establish their rule. इस बुक में हम लोग पढ़ेंगे कि किस तरीके से, अ, ब्रिटिशर्स इंडिया में आए, उन्होंने कंट्री को कॉन्कर किया, जीता और अपना रूल को स्टैब्लिश किया, subjugating local nawabs and rajas. Local जो नवाब और राजा थे उनको अपने अ-, अधीन ले लिया, सब्जुगेट किया। You will see how they established control over the economy and society, कैसे इकोनॉमी और सोसाइटी में अपना, अ, जो रूल है वो स्टैब्लिश किया, कंट्रोल स्टैब्लिश किया, रेवेन्यू वो कलेक्ट करते थे अपने सभी एक्सपेंस, एक्सपेंसेस, खर्चों को, अ, चलाने के लिए। Bought the goods they wanted at low prices, जो चीज़ें उन्हें चाहिए प्राइस वो खुद फिक्स करते थे, उसको लो प्राइस पर लेते थे। Produce crop they needed for export, जो क्रॉप उनको चाहिए थी एक्सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि उस टाइम पर, अ, ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन चल रहा था, तो यहाँ से रॉ मटेरियल लेकर जाते थे, वही फसलें उगवाते थे यहाँ के किसानों से। And you will understand the change that came about as a consequences, और इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज हुए एंड then क्या उसके बाद चेंजेस हुए। You will also come to know about the changes British rule brought about in values and taste. Values में, टेस्ट में, कस्टम्स में, प्रैक्टिसेस में क्या वो चेंजेस लेकर आए इंडिया में। When the subjugation of one country by another leads to these kind of political, economic and economic, social and cultural changes, we refer to the process as colonization. Important है डेफिनेशन। कॉलोनाइजेशन हम किसको बोलते हैं? जब एक कंट्री दूसरे को सब्जुगेट करती है, अपने अधीन कर लेती है, तो उस टाइम पर जो political, economic, social, cultural changes वहाँ पर आते हैं उस पीरियड को कॉलोनाइजेशन बोला जाता है।
You will however find that all classes and groups did not experience these changes in the same way. सभी क्लासेस ने, सभी ग्रुप्स ने सेम तरीके से इन एक्सपीरियंसेस को फेस नहीं किया। That is why the book is called our past in the plural. इसलिए बुक का नाम our past है, हमारा uh, जो अतीत है। Okay, I think remaining topics we will cover in part two video. That's all for now. Hopefully chapter यहाँ तक क्लियर हो आपको। Okay, thank you so much for watching.